आज आप देखने हैं हमारा Easter goodies special और अब बारी है एक और प्योर vegetarian recipe की जहां जरूरी नहीं कि Easter पे बहुत सारी ऐसी चीजियों जो non vegetarian हो vegetarian में बन सकता है बहुत सारी ऐसे लोग हैं जो vegetarian है खाना पसंद करते हैं तो अब यह जो recipe है यह कौन सी है यह बनाएंगे हैं risotto और risotto जो है उसमें काफी सारे greens हैं देखते हैं क्या क्या करना है इसमें मैं जरा olive oil का इस्तिमाल करना चाहता हूं तो यह olive oil यह ले लिया और risotto के लिए जो हमें चावल चाहिए वो special चावल arboreo यह देखें क्या करना है अभी इसका देखते हैं सबसे पहले जरा प्याज के साथ में इसे बनाएंगे हलका सा जब प्याज स्वेट हो जाए तो फिर इसके अंदर डालेंगे हम यह arboreo rice यह ले लिया इसको यह देखें सौते कर लिया अब इसके अंदर हम डालते हैं यह यह है मेरे पास vegetable stock और थोड़ा सा vegetable stock डाल कर इसको शुरू कर देते हैं इसका पकना और मैं काम करता हूं कि जब तक यह पकना शुरू होते हैं मैं इस पर ढगा देता हूं और कुछ जो सबजिया इसमें डालनी है उसकी तैयारी कर लेते हैं और यह जो तैयारी है इसमें mushroom और यह mushroom मेरे पास है mushroom ले लेते हैं तो यह ले लिए mushroom और इसे काट लिया और यह जो mushroom है इसको डाल देते हैं हम इसके अंदर और क्या क्या चाहिए और हमें चाहिए ब्रॉकली यह मेरे पास ब्रॉकली काफी फ्लेवर होता है काफी टेस्ट होता है इसके अंदर तो यह ब्रॉकली की स्टेम्स और उसके साथ साथ यह जुकीनी और अब asparagus इसमें यह जो डिप्स है यह रख लेते हैं और यह उपर का जो हिस्सा है यह इस तरह से और बाकी जो है यह छोटे पीसे में इसमें हमने मश्रूम डाले उसके साथ साथ येलो जो जो जुकीनी है वो डाली और उसके साथ साथ अभी आ गए असपहरगस और जैसे जैसे पकता आजाए आप इसमें ये स्टॉक डालते जाएं, वेजटेबल, स्टॉक या पानी और अब बंद कर देते हैं, इसे पकने देते हैं, एक वाइन डालेंगे इसके अंदर हम, वाइट वाइन अब इसके अंदर नमक, स्वाद अनुसार, क्रश्ट पेपर, आप चाहें तो पेपर पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन मुझे अच्छा लगता है एक क्रश्ट पेपर इसके ट्रश्ट पेपर और ये कर दिया मिक्स, अभी आपको लग रहा है कि इसमें पानी बहुत जादा है, लेकिन जैसे जैसे ये पकेगा, तो आप देखेंगे इसका जो पानी है, वो कम होगा और चावल सारा सोक लेंगे अब इसके अंदर हम डालते हैं, ये ब्रॉकली और इसके साथ साथ ये स्पारिगस, तो ये चीज, पामिजान चीज, इसके अंदर डालेंगे, जब ये पूरी तरह से पक जाए, गाड़ा हो जाए, ये मॉइस्चर आपको ऐसे नहीं दिख रहा हो, चावल भी गल जाए, इ बिल्कुल डालिये, थोड़ा सा, जादा है, अब नोट करें इसके अंगीदेंस, पुसके बाद का एक रीखा है, जाए एक कप अर्बोरियो चावल, तस मश्रूम कटे हुए, एक पीली जुकीनी क्यूब्स में कटी हुई, एक चोथाई बरॉकली के तुकले, आट अट अस आट काली मिर्श कुटी हुई और चार बड़े चमझ पारमिजान चीज ग्रेट किया हुआ, इसे बनाने के लिए एक पैन में और गरम प्यास डालकर भून लें, अब इसमें चावल डालें और इसे करीब दो मिनिट तक भूनें, अब इसमें आदा वेश्टाबल स्टॉक मिनिट तक पकाएं, मश्रूम, जुकुनी, बचा हुआ वेश्टाबल स्टॉक, वाइट वाइन, नमक और कुटी विकाली मिश डालकर इसे पकने के लिए रख दें, चावल जब गल जाएं, तब इसके अंदर ब्रॉकली, अस्पारेगरस और दो बड़े चमझ पारमिजान